महाराष्ट्र भाजपा के दो भ्रष्टाचारी नेताओं की जंग। भाजपा के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने महाराष्ट्र के जनप्रतिनिधियों यानी नेताओं पर रिश्वत लेने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि इस तरह के करप्शन की वजह से सड़क बनाने के काम में देरी होती है। गडकरी ने अपने संबोधन में कहा कि उस्मानाबाद जिले के एक नेता ने सड़क बनाने वाले ठेकेदार से 2 टके के हिसाब से 100 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट पर 2 करोड़ रुपए की मांग की थी। गडकरी ने कहा कि उस नेता को जब तक पूरा पैसा नहीं मिला, उसने सड़क बनाने के काम को रोके रखा। गडकरी ने ये बयान औरंगाबाद के एक कार्यक्रम में दिया है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि गडकरी के इस बयान के एक सप्ताह पहले भाजपा सांसद प्रताप पाटिल चिखलीकर ने गंगापुर के भाजपा विधायक प्रशांत बाम पर ब्लैकमेलिंग करके रुपए कमाने का आरोप लगाया था। ये दोनों नेता नांदेड़ जिले में बनने वाली Penur-Shevdi-Sonkhed Road को लेकर आपस में भिड़े हुए थे। इसी मामले को लेकर प्रशांत बाम ने हाईकोर्ट में गुहार लगाई, जिस पर अदालत ने चिखलीकर पर केस दर्ज करने का आदेश दिया था। ये दोनों नेता एक दूसरे पर करप्शन का सनसनीखेज आरोप लगाते हुए जिले में हो रहे विकास में अवरोध खड़ा करने की बात कई बार कर चुके हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी हमेशा से साफ-साफ बोलने के लिए जाने जाते हैं, चाहे ये बात उनकी पार्टी के नेताओं को पसंद आए या ना आए। press9 news, Mumbai.